हेलो फ्रेंस रादे रादे तो चलिए फ्रेंस आज आज आपको फिर से हम एकोन नएट जानकी लेड़ो गोपाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताएंगे जो बनाने में बिल्कुल इजी है जिसके लिए मैंने यहां पे ब्लैक और वाइट लिया हुआ है दो कलर से हम बनाएंगे और यहां पे मैंने यह क्रोश्या वाली वूली है पतली वाली जिसे हम इसे फोल्ड करेंगे फोल्ड करने के बाद यह नॉर्मल वूल के जैसे हो जाती है जैसे हम अपनी एक लर वाली रूल लेते हैं उस तरह से इस तरह से बहुत ही इत्तो इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारीशी ड्रेस बनाना बताऊंगी यहां पर भी मैंने डबल करी है कलर कॉमनिशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है और यहां पर मैंने 10 नंबर शलाई ली हुई है तो सबसे पहले हम यहां पर अपना फंदा डालेंगे तो फंदा हम ब्लैक से डालेंगे तो फंदे मैं ब्लैक कलर से डालूँगी और यहां पर इस तरह से हम फंदा डालेंगे सिंपल तरीके से यह देखिए एक और यह दो तीन चार पाच छे तो ऐसे ही हम फंदा डालके अपना कंप्लिट कर लेते हैं उसके बाद आपको फिर दिखाते हैं कि फ्रेंस मैंने यहां पे फंदे डाल लिये हैं और यहां पे जो हम आपको ड्रेस बता रहे हैं यह तीन से चार नंबर गोपाल जी के लिए आपको बता रहेंगे तीन नंबर के मैं लिए बना रही हूँ और चार को यह आराम से आ जाएगी तो यहां पे टोटल फंदे मैंने साट और चार फंदे डाले हुए है तो देखिए 60 और 4 फंदे डाले हुए है 64 फंदे तो देखिए फ्रेंस मैंने याँ पर 64 फंदे डाल लिए है अब ये दिखिए इनको हम ऐसे ही उल्टा-उल्टा बनाते हुए कंप्लेट करेंगे तो यहाँ पर मैं दोनों साइड से इसको उल्टा-उल्टा बनाओंगी यहाँ पर जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेश करें ताकि आपके पास हमारी वीडियो के नोटेपे किसन पहुंच सकें और देखिए मैं आपको यह ब्लैक और वाइट में बता रही हूँ अज आप कलर कॉंबनीशन आप अपने हिसाब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है तो देखिए मैं यह दोनों साइट से इसको उल्टा-उल्टा बनाते हुए लंबा करूंगी थोड़ा सा उसके बाद आपको यहां पे दिखाएंगे कि कैसे हमने ड्रेस को बनाना है सबसे पहले मैं इसका आपको गेरा बता रही हूं तो दोनों साइट से ऐसे ही उल्टा-उल्टा बनाते हुए थोड़ा सा इसको लंबा कर लेते हैं उसके बाद आपको फिर दिखाएंगे यहां पे क्या करना है अमने सबसे पहले गेरा आपको बनाना बता रहे हैं तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा कर लिया है तो यहां पे आप यह देखे हैं यह देखे एक दो ऐसे democrats चे जए सलाय के बनारे के बाद हमने डॉनों साइड का हमारी यहांपे 12 सलाय को चुकी से इसके बाद क्या करेंगे यहां पे नीचे का बना हुआँगे तो वह कैसे बनाय यह वह मैं आपको बता हूंग यहां पर दिख रही है यानि कि दोनों तरफ की बारिश लाईयां यहां पर मैंने टोटल बना ली है अब यह देखे इसके बाद हम अपनी यहां पर कंगूरा बनाएगे किस तरह से अपनी पत्ती बनाएगे तो यह देखे एक दो तीन और तीन चार यह देखे तीन फंदे मैंने बनाए और यहां पर हम इस तरह से यह देखे तीन फंदे बनाने के बाद हम यहां पर अपनी नेट बनाएगे तो देखे कैसे बना रहे हैं यह देखे एक एक नेट बना ली चार फंदे बन चुके फिर धागा अपनी तरफ किय है फिर दूसरी नेट बना लिए पांच फंदे हो चुके हैं अब धागा अपनी तरफ करते हुए छे साथ और ये आठ आठ फंदे यहां पर मैंने टोटल अपने बना लिए है यह देखिए दो दो चार दो छे यह देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यानि कि दो फंदों पर मैंने अपनी नेट बनाई है और बीच के अगल बगल के फंदे दो तीन तीन उल्टा उल्टा बना लिए तो यहां पर टोटल यह देखिए एक दो तीन और ये नेट वाला फंदा नहीं गिरनी हूँ चार पांच छे साथ और ये आठ और देखिए दो जो बढ़ चुके है नो और ये दस यानि कि मैंने पट्टी मैंसे मैंने आठ फंदे ले लिए हैं और दो फंदे हमारे यहां पर नेट डालके हमने बढ़ा लिए तो यह देखिए फिर से हम आगे सीधी सलाई पर यह देखिए एक दो तीन और इस बार हम अपनी यह देखिए जो बढ़ चुका है उसको भी उल्टा फंदा बनाएंगे चार फंदे हो चुके हैं और यहां पर बीच वाले फंदे पर ही नेट डालेंगे इस तरह से यह दिखिए फिर दागा अपनी तरह अब इधर भी चार फंदे एक दो तीन और यह चार तेरमी चलाईपे मैंने अपनी नैट डालनी शुरू कर दी है आठ फंदे हमने लिए हैं पत्ती के लिए और पहली सलाई से ही नेट हमने अपनी बना दिये यानि कि जाली उल्टी सलाई में कुछ नहीं करना है उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे और सीधी सलाई पर ही हमने नेट बनानी है तो यहाँ पर अभी तक मैंने यह देखी दो नेट बना चुकी हूँ और तीसरी अब हम बना रहे हैं पांच फंदे हमने उल्टे बना लिए ये देखिए पांच फंदे इसके बाद ये देखिए तीसरी नेट को बना रहे हैं दाग अपनी तरफ है यह देखिए इस तरह से एक फिर दागा अपनी तरब गुमाया दो फिर इधर हम एक दो तीन चार और ये पाच उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बना लेते हैं कुछ नहीं करना है इसको हम पूरा उल्टा बनाते हुए कंप्लेट कर लेते हैं कि दिखिए मैं आ गई फिर से सीधी सलाई पर चौथी सलाई पर यहां पर फीन चोथी नेट डालें ड़ेंगी कर दो दो तीन चार पांच और यह देखे एक बढ़ चुका फंदा छे तो यह देखे एक दो तीन तीन हम बना चुके अब यह देखे यहाँ पर चौथी नेट हम बनाएंगे इस तरह से यह देखे इसके बाद यहाँ पर भी एक दो तीन चार पांच और यह देखे छे उल्टी श्राई पूरी उल्टी बनाएंगे तो यहाँ पर मैं अभी तक अपनी चार नेट बना चुकी हूँ अब इसके बाद हम कोई net नहीं बनाएंगे 4 net डालने के बाद कोई net नहीं बनानी है अब क्या करेंगे यहाँ से अब फंदा हम घटाना शुरू करेंगे तो यानि कि हमारी दोनों तरब 4-4 फंदे बढ़े हैं आठ फंदे की पत्ती बनाई है और आठ फंदे नेट डालके बढ़ा लिए है यह देखिए मैं आपको यहां पर दिखाती हूं यह देखिए इस तरह से तो दो दो फंदे हम गिरेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ तो यानि कि 16 फंदा हो चुका है अब यह देखिए यहां से किस तरह से घटाना शुरू करेंगे एह देखिए यहां पे हम सुरूआ में ही दो का एक कर देंगे और बीच वाले फंदे सभी को उल्ठा-उल्ठा बनाएंगे कोई नेत नहीं बनानी है अब होग में अब दोनों साइट से फंदा घ्राना सुरू करेंगे आयँ गरिक है जो हमने चाण नेड बनाई है वो भी पत्ती हमने, वो भी फंदा ऐसे ही बना लिया है, अब दो फंदा, दो का एक इस साइड भी हम कर देंगे, यह देखी, यहाँ पर भी दो का एक कर दिया, सीधी साइड से ही हम फंदा घटाएंगे, यहाँ पर भी दो का एक कर दिया, उल्टी सलाई को पूरा उल्टा ब अभी 6 फंदे घटाने बाकी हैं जैसे ही 4 सलाईयों पर हमने फंदे को बढ़ाया है वैसे ही 4 सलाईयों पर दोनों साइड से फंदा घटाएंगे जैसे दोनों साइड से नेट बनाई थी वैसे ही अब यह देखी यहाँ पर 2 का एक करेंगे यह देखिए ऐसे बीच वाले फंदे सभी को औल्टा औल्टा बना लेंगे और तूसरी साइड भी और 2020 यह थोड़ा सा इसको घटा लेंटे हैं यहाँ पर लेश्ट में आपको फिर दिखाते हैं यहाँ अब यहाँ पर भी दो में कि यह दिखे एक करेंगे इस तरह से यहां पर यह पत्ति हमारी ऐसे आ जाएगी तो आईए कर लेती हूं इसको ऐसे ही लाश्ट में आपको फिर दिखाती हूं और यहां पर यहां पर भी 6 फंदा बाकी है तो मैं आपको लाश्ट कभी दिखा रही हूं यह देखिए सीधी सलाइए में हम 2 का एक कर रहे हैं इस तरह से दिखे और बीच वाले फंदे सब ही को उल्टा उल्टा बना रहे हैं इस साइड भी हम 2 का एक कर देंगे यानू कि यहां पर फिर से 2 का एक करेंगे और यह देखी 2 का एक कर दिया अब यहां पर भी 2 का एक करेंगे इस तरह से देखी फिर उल्टी शायट को पूरा उल्टा बना लेते हैं यह देखी अब दोनों फंदों को 2 का एक कर देंगे इस तरह से देखी 2 का एक कर दिया और 2 का एक करने के बाद हम यहीं से अपनी इसमें दागे को कट करेंगे और इस तरह से नोट लगा, अच्छी इप प्त्र हमारी बन चुकी है, और यहां पे देखें, इधर भी 4 नेट है, और इधर भी 4 नेट है, दोनों हमने 4-4 नेट बनाते हुए, पहली सलाई में नेट डाल दी है हमने, यह नहीं है कि एक सलाई बनाने के बाद नेट डाली है तेरवी सलाई पे हमने सीधी सलाई पे अपना नेट डाल दी है तो यहां पे दौनो साइट की हमने यह बारे सलाईयां बनाई थी तेरवी सलाई पे अपना नेट डालना शुरू कर दिया है चार नेट बनाई है दौनो स से फंदे को घटाते हुए इस तरह से पत्ति हमने बना ली है अब फिर दूसरी पत्ति के लिए हम फिर से वही चीज करेंगे यह देखिए एक बार आपको फिर से दिखा रहे हैं यह देखिए थोड़ा सा लंबा धागा कर लेते हैं एक अब यह हम साथ में ही ले लेते हैं दो और यह तीन तीन फंदे बनाए अब यहाँ पे धागा अपनी तरफ है और यह देखिए यहाँ पे तीन फंदे बनाने के बाद चौथे मि नेट डाल दी और छटा उल्टा बना लिया और सात्मा उल्टा बनाया और यह आठ फंदे हो गए उल्टी शलाई में कुछ नहीं करना है उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे तो आईए मैं ऐसे ही सभी फंदों में अपनी पत्ती बनाके complete कर लेती हूं उसके आगे आपको फिर दिखाती हूं तो चलिए कर लेती हूं इतना इसको बनाते हुए complete यहाँ पर यह देखिए हमने जो धागा अमारा था वो हम दोनों धागों को पकड़ते हुए बनाये हैं अब यहाँ पर एक ही बनाना है हमने फंदा ऐसे ही यह और हम फिर से अपनी नेट बनाएंगे ऐसे पहला फंदा उल्टा, दूसरा फंदा उल्टा, तीसरा फंदा और ये चौथा फंदा इस तरीके से उल्टी स्लाई को पूरा उल्टा बना लेंगे तो चलिए कर लेते हैं, ऐसे ही बनाते हुए complete, उसके बाद आपको यहाँ पर फिर दिखाएंगे तो देखी फ्रेंज, यहाँ पर मैंने पूरी पत्ती अपनी बना ली हैं, इस तरह से यह देखी, बहुत ही प्यारी शी, और यहाँ पर हमारी आठ पत्ती बनके complete हुई है, और जो हमने यहाँ पर धागा अपना छोड़ा था, वो पीछे लाके मैंने कट कर दिया है, नोट लगा के तो यहाँ पर यह देखी, इसमें हमने यहाँ पर चार नेट बनाई है, चार नेट बनाने के बाद दोनों साइट से फंदा हम घटाते हुए गए हैं, फिर एक फंदे पर लाके हमने नोट लगा दिये, तो इस तरह से हम एक और इसका दूसरा पार्ट भी बनाएंगे, तो बहुत ही प्यारा सा यहाँ पर यह देखी, ड्रेस का लुका आ चुका है, यह देखी आप, आप देख सकते हैं, तो आईए मैं यहाँ पर अपना दूसरा पार्ट भी आपको बताती हूं किस तरह से बनाना है, तो देखी फ्रेंस यहाँ पर दूसरा पार्ट हमने यहाँ प यहां से मैंने अपनी एक दो तीन चार चार सलाईयं बनाई है यानि कि दोनों तरप की साथ सलाईयं यहां पे टोटल अपनी बना ली हैं यह दिखिए छोटी-23 और यहां पे बनाएंगे इनको ये देखी इस तरह से सात्मी सलाई पर हम अपना यहां से ये देखिए दो और धागे को इस तरह से करेंगे टीन चार पाँच और ये छे छे फंदे हमने ले लिए छे फंदे हमने यही से पलट गे सलाई को पलेटने के बाद ये रिखी एक बनाया दो बनाए और यहां पर हमने दो फंदों पर अपनी नेट बना दी ये रिखे एक दो और दो फंदा इधर भी उल्टा कर लेंगे इस तरह से उल्टी श्राई को कुछ नहीं करना है पूरी श्राई को उल्टा उल्टा इस तरह से बना लेना है इसमें हम तीन नेट बता रहे हैं आपको और उसमें मैंने ब्लैक में चार बनाई है इसमें हमने 6 फंदे लिए है उसमें हमने 8 फंदे पत्ती में लिए हुए है इस तरह ऐसे ही बनाने का तरीका सेहम रहेगा कम जादा फंदे हमने रख लिए हैं इसमें ये देखिए दो और ये तीन अब दूशरी नैट बना रहे हैं ये देखिए ऐसे अब तीन फंदा इधर भी उल्टा कर लेते हैं ये देखिए उल्टी सलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे आगे हम फिर से तीसरी नेट पर और सीधी सलाई पर एक, दो, तीन और ये चार अब यहाँ पर ये देखिए दो नेट डल चुकी है हम यहाँ पर तीसरी नेट अपनी बना रहे हैं इस तरह से देखिए तीन नेट बन चुकी है इसी तरह से मैंने इसमें चार नेट बनाई है वो ब्लेक है, थोड़ा सा पता नहीं चल रहा है और इसमें 8 फंदे लिये हैं पत्ती में इसमें हमने 6 फंद लिया है इसके बाद उल्टी शलाई को भी पूरा उल्टा बनाएंगे ये देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से आपको ये पौशाक बता रहे है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक और शेयर करें और कमेंट करके भी जरूर बताएं प्यारीशी हमें आपको हमारी पौशाक कैसी लगी ये देखिए अब यहां से तीन नेट बनाने के बाद हम सीरी स्लाइट से अपना फंदा घटाना शुरू करेंगे वैसे ही जैसे हमने इसमें चार नेट बनाने के बाद फंदा घटाना शुरू किया था ये देखिए दो का एक कर दिया बाकी के बीच वाले फंदे हम सब ही को उल्टा-उल्टा बना लेते हैं यह देखें और यहां पर इस साइड भी हम दो का एक कर रहे हैं इस तरह से उल्टी चलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे तो चलिए उल्टी चलाई को बनाते हैं तो आगे सीधी पर फिर से हम 2 का एक करेंगे और बीच वाले फंदे 1 2 3 4 5 6 और इधर भी 2 का एक तो चलिए हम घटा लेते हों लाश्ट वाले फंदे में मैं आपको यहां पर फिर दिखाऊंगे उल्टी चलाई को पूरा उल्टा बना रहें कुछ नहीं कर रहे हैं इसमें हम को दोनों एक ही कलर में भी आप इसको बना सकते हैं कि बल्गे दोकाई कर दिया Hai आईए मैं यहां पर एक फंदा रह जाता है तब डिखातें आपको तो दिखिए यहां पर मैंने दो फंदे रह गए हैं दो फंदों को उल्टा बना रहे हैं उल्टी साइट से और सीधी साइट सीधी वाली साइट पर हम दो का एक कर देंगे तो सभी फंदे हमने यहां पर घटा दिये हैं और यहां से हम धागे को निकालेंगे और निकालने के कट करेंगे और कट करने के बाhel में व्ह आपको बता देते हूं किस तरह से हमें पथी में इस तरह से सलाई में डाला और यहां पे यह दागे कोने काला क्योंकि अच्छे से हमारा हो जाएं यह पर खुले नहीं और थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेंगे ताकि यह रिखे आप यहाँ पे सुई से भी आप टाक सकते हैं क्योंकि खुलने का डर है यह रिखे तो अच्छे से पत्ति यहाँ पे कंप्लेट है यह वाली ऐसे ही मैंने बाकी की पत्तियां सभी बना ली है अब लाश्ट की एक पत्ति रही है इसको भी हम यह रिखे यहाँ पे धागा लगाते हुए यह रिखे छे फंदे ही रहे हैं हमारे यहाँ पे एक दो छे छे फंदों की सभी पत्तियां मैंने बनाई हुई है तीन चार पांच और ये छे, अब एक फंदा बनाया, दूसरा फंदा बनाया, तीसरे पर नेट डाल दी, फिर चौथे पर नेट डाली, फिर दो फंदा इस साइड उल्टा, ऐसे ही हम इसको भी बना लेते हैं, उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाते हैं, तो चलिए कर लेती हूं इस पत्ती क हो भी, तो देखिए फ्रैंस, यहाँ पर हमारे दौनों पार्ट बनके कंप्लेट हो चुके हैं, यह रेखिए, अब इनको हम इस तरह से रखेंगे, और इनको हम यहाँ पर सिलाई करेंगे, तो देखिए किस तरह से हमने सिलना है, इस चीज को हम ऐसे करेंगे, यहाँ पर य पलकासा खीचने के बाद आपका बराबर बैट जाएगा यह दिखे आई तो इसको हम ऐसे ही यहां पटाकेंगे यह दिखे अब अड़ी में है अब और 10 कंटी विर्दत इसमें आनी चाहिए यहां पर बाइड दागा मुए नहीं हुआ और इसी से हम इसकी यहां पर ऊफिसको जगय जगय से टांक लेंगे है तो चलिए हम इसको शिलाई करते हैं यहां से हमने इस तरह से इसको टांक लेना है ये धि ज्यादा नहीं सिलेंगे पत्ति के पास में ही हम हम पत्ति को यह देखी इस तरह से निकाल लेंगे यह देखी अब इस पत्ति को इस बीज में लाएंगे इस पत्ति के बीज में ऐसे ही हम पूरा अपना सिलके यहाँ पर यह देखी इस तरीके से यह देखी तो आईए मैं ऐसे ही इसको सिलते हुए कम्प्लेट करती हूँ मैंने इसको यहाँ पे सभी पत्तियों को टाक लिया है और अच्छे से यह देखी यहाँ पे ड्रेस बनके कम्प्लेट है तो देखिए यहाँ पे घेरा तो हमारा complete है इसमें हम डोरी डालेंगे तो देखिए इसके बाद मैं आपको चोली बता देती हूँ यहाँ पे चोली किस तरह से बना ली है तो देखिए फ्रेंस मैंने यहाँ पे 32 डाल लिया है 32 डालके यहाँ पे उल्टी उल्टी सलाईयां दोनों स्टाइट से बनाई है तो देखिए मैंने यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, पांस सलाईयां बना ली है अब यह देखिए पांस सलाईयां बनाने यहाँ पर हम यह तीन से चार के लिए बना रहे हैं यह तीन को आप मैं तीन के लिए बना रही हूँ आप इसे चार को भी पहना सकते हैं अब यह देखिए यहां से हमने किसी भी साइट से इसको आप पहना सकते हैं मैं इधर की साइट से भी रख सकते हैं चाहे आप इधर की साइट से रख सकते हैं तो देखिए अब यहां पर हम क्या करेंगे यहां से अपना फंदा घटाएंगे यह देखी इस तरह से छटी शलाई में हम अपना फंदा घटा आ रहे हैं यह देखी दोनों सैट की छटी शलाई पे यह देखी एक दो तेन कि चार कि पांच कि छैर कि साथ कि आठ कि नौ कि दैस कि और यह ग्यारा ग्यारा फंदे घटा दिये अब दस फंदा यह देखे एक दो तीन चार पांच और यह चैर और यह साथ आठ नौ और यह दस अब ग्यारा फंदा इस साइट का भी घटा देंगा यह देखे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और लाश्ट का फंदा ग्यारमा अब यहां पे हम इस तरह सी दागे को खींचेंगे और यहां पे अपनी नौट लगाएंगे इस तरह से यह देखे अब यहां से हम अपनी अपनी कैप बनाएंगे तो कैप के लिए हम यहां से इस वाइट वाले दागे को कट कर लेते हैं क्योंकि हम अपनी कैप यहां पे पूरी टोटल अपनी बनाएंगे यह रेखिए ऐसे ब्लैक को यूज नहीं करेंगे वाइट से ही आप चाहें तो सेम दोनों कलर से भी बना सकते हैं और यह मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बनाना बताया है वीडियो अच्छा लग क्याइक भी करें और शेयर भी करें और कमेंट करके भी जरूर बताएं प्यारी शी पोशाक यहां पे आपको हमारी कैसी लगी कि तो चलिए हम इनको भी वैसे ही 60 आप यहां बना लेते हैं यानि की दोनों शाहिट की यहां पे बारिश लाइशा हो जाएंगी तो देखे friends मैंने यहां पर बारे सलाइयं बना ली है अब यहां से हम अपना फंदा घटाएंगे जितनी सलाइच मैंने नीचे बनाई थी वैसे ही मैंने कैप में बना ली है और यहां पर तीन नंबर गोपाल जी के लिए यह पोशाक बनके complete हो चुकी है तीन और चार को आप इसे पहना सकते हैं तो देखिए सारे फंदे हम बंद कर रहे हैं आप तीसरी सलाई लेकर के भी सलाईयों से भी आप फंदे यहां के बंद कर सकते हैं चाहे आप सिलाई कर सकते हैं जैसा भी आपको ठीक लगे आप उस तरह से यहां पर कर सकते हैं तो यहां पर हम नौट लगाएंगे और इस तरह से खीचेंगे खीचने के बाद यहां पर यह रिखिए सिलाई कर देंगे चाहे आप जैसे भी आप यूज करना चाहें वह आप कर सकते हैं यहां पर इसको हम इस तरह से यहां से सिल देंगे तो देखिए यहां पर सुई में धागा डालके तो देखिए फ्रेंस यहां पर चोली बनके कंप्लिट है यह देखिए बहुत ही तीन नमबर गोपाल जी के लिए बहुत सुंदर्शी चोली और गेरा बनके कंप्लेट हो चुका है और यहां पे हम एक डोरी डाल देंगे ताकि अच्छे से हम इस तरह से कैप लगा के पहना सकेंगे और पिछे से अच्छे से यह बंद हो जाएगे और बहुत ही प्यारा सा य इसे ही रखना चाहते हैं तो वह भी आप कर सकते हैं बहुत ही प्यारी सी यहां पर सुंदर्शी चोली हां पर बन गई है यह दिखे तीन नमबर को एकदम फिटा जाएगे और आप इसे चार को भी पहना सकते हैं यह देखिए इस तरह से और बहुत ही सुंदर सा घेरा है य चलिए मैं डोरी डाल लेती हूं तो देखिए friends मैंने इसमें भी डोरी लगा ली है यह देखिए यहां पर और मैंने चोली में भी डोरी डाल ली है यह देखिए बहुत सुंदर्शी प्यारी सी चोली भी बनके complete है और देखिए आप colour combination आप अपने ही सापसे ले सकते हैं जो उसके बाद हम अपना गेर पहना देंगे तो पहुत ही सुन्दर से हमारे गोपाल जी लगेंगे तो देखिए कलर कॉमनिशन आप अपने इसाब से ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है किसी भी कलर में आप बना लें चाहे आप एक कलर से ही बना लें वाइट से ही चाहे आप दो कलर से बना लें तो बहुत सुन्दर सी प्यारी शी पोशाक बनके कंप्लीट है वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके भी जरूर बताएं प्यारी शी हमारी पोशाक आपको कैसी लगी तो आईए मिलत देंगली वीडियो के साथ तब तक के लिए हरे किष्णा रादे रादे